नमस्कार। जानेंगे इस कारोबारी सप्ताह नॉन agri कमोडिटीज़ यानी प्रेशियस मेटल्स, base metals और एनर्जी कॉम्प्लेक्स में क्या रुख रह सकता है। शुरुआत प्रेशियस मेटल्स यानी gold और silver से करते हैं। हमने देखा कि पिछले हफ्ते gold और silver का जो कारोबार था वो मंदी के साथ हुआ और हमने gold को करीबन एक महीने के लोज दोनों ही स्पॉट gold और एमसीएक्स gold में बनते हुए देखे। 1760 डॉलर तक के लोज हमने स्पॉट gold में देखे, जबकि डोमेस्टिक मार्केट में जो फरवरी वायदा है वहाँ पर 47,300 के करीब के लोज देखे गए। हालाँकि जो हफ्ते का क्लोज था वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा एक पुल बैक देखे देने में सफल हुआ gold और 47,900 के क्लोज देखे गए, जबकि सत्रह सौ बयासी डॉलर के क्लोज स्पॉट gold में देखे गए। उसका कारण ये था कि जो बयान हमने Federal Reserve chairman Jerome Powell और जेनेट येलेन जो वहाँ यूएस की ट्रेजरी सेक्रेटरी है वहाँ से सुने, वो ये थे कि इन्फ्लेशन यानी महँगाई दर जो है ट्रांजिटरी नहीं रहकर यानी शॉर्ट टर्म नहीं रहकर हो सकता है एंट्रेंच्ड हो गई हो, यानी लंबी अवधि के लिए जो महँगाई दर है वो बढ़ सके, ऐसा उनका मानना था। तो जो ट्रांजिटरी वर्ड था वो निकाल दिया गया, जिससे डॉलर अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में बढ़त के साथ ट्रेड कर रहा था और इसका ही असर हमने gold और silver दोनों पे ही आते देखा। इनफैक्ट पूरे ही कमोडिटीज़ पैक पे कहीं ना कहीं एक नेगेटिव इम्पैक्ट हमने इस चीज़ का आते हुए देखा। हालाँकि सप्ताह के आखिरी कारोबारी दिन जो नॉन फार्म पेरोल डेटा आया उसमें जो जॉब गेन्स हुए थे वो उम्मीद से काफ़ी कम थे। उसके चलते डॉलर में हल्की सी गिरावट आई, जिससे gold को और silver को एक सपोर्ट मिलता हुआ दिखा। आने वाले हफ्ते में ऐसा लगता है कि ये जो एक शॉर्ट कवरिंग आई है या एक तेज़ी की शुरुआत हुई है वो बरकरार रह सकती है और जो करंट लेवल से बेहतर लेवल हमें देखने मिल सकते हैं gold और silver दोनों में ही। चांदी में 60,700 का मार्च वायदा में सपोर्ट है, जबकि gold का जो रिसेंट लो है forty seven three fifty three hundred के जोन में वो एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट है। अगर इस स्तर के आसपास आता भी है बाज़ार तो ऐसा लगता है कि ये लेवल होल्ड कर जाएगा। इस वजह से बाय ऑन डिप की रणनीति अपनाई जा सकती है और ऐसा लगता है कि शॉर्ट टर्म बेसिस 48,400 तक के स्तर हमें फरवरी वायदा में डोमेस्टिक मार्केट में देखने मिलेंगे, जबकि स्पॉट gold में 1815 डॉलर तक के लेवल देखने मिल सकते हैं। वहीं silver में करीबन twenty three and half dollar के लेवल हमें स्पॉट silver में या डोमेस्टिक markets में करीबन तिरसठ हज़ार दो सौ के लेवल देखने मिलेंगे, ऐसा मेरा मानना है। तो दोनों ही gold silver में एक शॉर्ट कवरिंग मूव देखने मिल सकता है। वहीं चर्चा करते हैं एनर्जी कॉम्प्लेक्स की, तो काफ़ी उठापटक भरा माहौल रहा। दोनों ही कच्चे तेल और नेचुरल गैस दोनों में ही काफ़ी भारी गिरावट हमने देखी और कच्चे तेल में ऐसे भी दिन थे जहां पर 10 परसेंट की गिरावट और 6 परसेंट के उछाल देखे गए, तो काफ़ी वॉलेटाइल माहौल रहा। लेकिन जो क्लोज था वो 5100 के आसपास देने में कामयाब हुआ है। ऐसा लगता है आने वाले समय में कि जो शॉर्ट टर्म फंडामेंटल हैं वो हल्की सी तेज़ी को सपोर्ट कर सकते हैं। हमने देखा कि ओपेक की तरफ से ये बयान आया कि हालांकि जो प्रोडक्शन लेवल है वो चार लाख बैरल्स पर डे से ही बढ़ेगा, लेकिन कोविड के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के चलते अगर आ, कोई लॉकडाउन होते हैं या अगर डिमांड में कटौती आती है तो वो तैयार हैं मार्केट को बैलेंस करने के लिए और इससे मार्केट को निचले स्तरों पे सपोर्ट मिला, क्योंकि हमने करीबन 18 से 20 परसेंट की गिरावट टॉप के लेवल से आते हुए देखी है और उसके बाद बाज़ार में एज it is एक शॉर्ट कवरिंग मूव की ज़रूरत है। तो ऐसा लगता है कि ये चीज़ जो बयान है ओपेक की तरफ से, ये कच्चे तेल के मार्केट को स्टेबलाइज करने में मदद कर सकता है। तो निचले स्तरों से ऐसा लगता है कि एक शॉर्ट कवरिंग मूव देखने मिलेगा यहाँ पर भी। हालांकि शुरुआती दौर में हो सकता है कि हमें कच्चे तेल में एक गिरावट का रुख देखने मिले, क्योंकि 4700 से 5220 तक के लगातार एक तेज़ी हमने देखी, तो एक प्रॉफिट बुकिंग का दौर हो सकता है आने वाले हफ्ते में एक या दो सेशन देखने मिले जहां पर दाम दोबारा 4800, 4850 तक भी जाते हुए देखें। लेकिन मेरा मानना है कि वहाँ से दोबारा शॉर्ट कवरिंग आएगी और 5350 तक के स्तर ओवरऑल हमें आने वाले कुछ समय में देखने मिलेंगे। तो बाय ऑन डिप की स्ट्रैटेजी बनाई जा सकती है। वहीं नेचुरल गैस में आ, क्योंकि ठंड जो है यूएस में उतनी नहीं गिर रही है जितना एंटिसिपेट किया गया था सितंबर में, अक्टूबर में इस साल, और इन्वेंट्री लेवल डिसेंटली बिल्डअप है, तो ऐसा लगता है कि ये जो गिरावट का दौर है ये जारी रहेगा। 335 का एक इमीडिएट लेवल है जिसके नीचे जब तक नेचुरल गैस ट्रेड कर रही है प्राइजेस तब तक प्रेशर में रहेगी और हो सकता है दो सौ पचानवे से 290 तक के लेवल भी हमें देखने मिले। हालांकि वहाँ जाके मुझे लगता है कि इमीडिएट एक सपोर्ट बाज़ार लेगा और वहाँ से मीडियम टर्म बेसिस यानी दो से तीन हफ्तों में एक उछाल देखने मिलेगा 355 से 360 तक। लेकिन अगर हम एक हफ्ते की बात करें तो ऐसा लगता है कि 335 के जब तक नीचे रहेगी प्राइजेस तब तक 290 से दो सौ पचानवे के स्तर पहले देखने मिल सकते हैं।
वहीं बात करें basemetals की तो काफ़ी मिला जुला कारोबार देखने मिला। जहां हमने कॉपर में आ, कुछ समय पहले 750 तक के स्तर देखे थे, उसके बाद 710 के लेवल भी देखे गए और 723 की क्लोजिंग आई है। ऐसा लगता है कि 730 से 32 से नीचे जब तक ट्रेड कर रही है प्राइसेस तब तक दबाव में रहेगी और 710 के स्तर दोबारा कॉपर में देखने मिलेंगे। वहीं एल्यूमिनियम में भी ऐसा लगता है कि 218 से 220 तक के स्तर देखे गए थे, लेकिन प्राइसेस सस्टेन नहीं हो पाई और दोबारा 211 के आसपास की क्लोजिंग दी है। फिलहाल 216 के जब तक नीचे रहेंगी तो जो भी उछाल देखने मिलेगा वो लिमिटेड होगा और डाउनसाइड में 207 तक के स्तर देखने मिलेंगे। वहीं जिंक में भी मेरा मानना है कि 269 की क्लोजिंग है, 275, 276 तक के लेवल एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। इमीडिएट तौर पे दो सौ बहत्तर या 272 का एक रेजिस्टेंस है। जब तक ये लेवल नहीं निकल पाता तब तक डाउन साइड में दो सौ छियासठ यानी 266 तक के स्तर देखने मिल सकते हैं। तो पूरा ही basemetals कॉम्प्लेक्स कहीं ना कहीं एक दबाव में रहेगा। निकल में भी दबाव रहने की उम्मीद है, लेकिन एक चीज़ ज़रूर कहना चाहूँगा कि निकल जो है निचले स्तरों पे अच्छा सस्टेन हो पा रहा है, यानी 1500 रुपये के स्तर के नीचे ज़्यादा सेलिंग नहीं देखने मिल रही है। तो अगर गिरावट आती भी है तो बहुत ही ज़्यादा सस्टेन नहीं होगी price, ऐसा मेरा मानना है। और बार बार हमें 1500 के स्तर से एक उछाल देखने मिलेगा 1580 या 1610 के लेवल पे। तो निकल में एक लिमिटेड डाउनसाइड होने की गुंजाइश बनी हुई है। तो ये था एक जायज़ा नॉन agri कमोडिटीज़ में शॉर्ट टू मीडियम टर्म क्या रुझान रह सकता है। धन्यवाद।